Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं एक और शानदार stock Bharat heavy electricals limited, जिसको आप भेल के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या होने वाले हैं इंपॉर्टेंट टारगेट्स, सपोर्ट्स और क्या स्ट्रेटजीज हमें अपना कर चलनी चाहिए कल के दिन के लिए, 16 दिसंबर के लिए। तो शुरू करते हैं। देखिए, स्टॉक में गिरावट का माहौल यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। चौंसठ रुपये पैंतालीस पैसे पर आज के दिन ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। करीबन 0.54% की गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। सेलिंग प्रेशर आप देख सकते हैं, स्टॉक में सेलिंग प्रेशर यहाँ पर बरकरार है। और बात करें अगर इसके डिलीवरेबल क्वांटिटी की, तो देखिए 22% के करीब डिलीवरेबल क्वांटिटी स्टॉक में उठाई जा चुकी है। तो अब डिस्कस करते हैं इसके चार्ट्स के बारे में। देखिए दोस्तों, आपके सामने भेल का 15 मिनट्स का चार्ट हमने लगाया हुआ है। कल के दिन की क्लोजिंग की अगर बात करते हैं तो करीबन चौंसठ रुपये चौहत्तर पैसे पर कल के दिन यहाँ पर क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है। लेकिन जैसे ही आज के दिन मार्केट ओपन होता है, अच्छी खासी शानदार तेज़ी स्टॉक बनाता है और देखिए ऊपर की तरफ एक पैंसठ रुपये बानवे पैसे का शानदार हाई लगाता है। उसके बाद देखिए गिरावट का माहौल हमें देखने को मिलता है। नीचे की तरफ एक स्टॉक सपोर्ट लगाता है, करीबन मैं आपको दिखाता हूं दोस्तों, चौंसठ रुपये एक पैसे का सपोर्ट नीचे की तरफ स्टॉक लगाता है। फिर दोबारा से देखिए एक अप मूव, और अब स्टॉक की बात करें तो चौंसठ रुपये साठ पैसे पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। डेली चार्ट बेसिस पर अगर हम बात करें दोस्तों, तो देखिए डेली चार्ट बेसिस पर लगातार कंटिन्यूस तेज़ी जो है वो बरकरार है और लगातार आपको ग्रीन बुलिश कैंडल्स यहाँ पर देखने को मिली हैं। और स्टॉक ने हाई जो लगाया है दोस्तों ऊपर मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए छियासठ रुपये नौ पैसे का शानदार हाई स्टॉक ऊपर की तरफ लगा चुका है। सपोर्ट्स की अगर हम बात करें तो देखिए रिसेंटली ही एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट स्टॉक ने बनाया है और वो सपोर्ट बना हुआ है दोस्तों तिरसठ रुपये चालीस पैसे का सपोर्ट। ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है, इसको एज अ स्टॉप लॉस भी आप यूज़ करके चल सकते हैं। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो फिर स्टॉक देखिए बासठ रुपये की तरफ लुढ़कता हुआ नज़र आने वाला है। बात करें यहाँ पर स्ट्रेटजीज़ की, क्या फ्रेश बाइंग का मौका इस समय बना हुआ है, तो हम आपको बताएंगे दोस्तों। देखिए अगर आपको फ्रेश बाइंग करनी है तो आपको छियासठ रुपये सैंतालीस पैसे से ऊपर आप सिक्सटी सेवन रुपीज़ पर फ्रेश बाइंग यहाँ पर करके चल सकते हैं। लेकिन अभी आपको थोड़ा वेट करके चलना चाहिए फ्रेश बाइंग के लिए। लेकिन अगर आपके पोर्टफोलियो में पहले से ही दिग्गज स्टॉक शामिल है तो आप मात्र होल्ड यहाँ पर कर सकते हैं। अब देखिए डिस्कस करते हैं क्या टारगेट्स भेल में हो सकते हैं। नेक्स्ट टारगेट तो हम आपको बताएंगे दोस्तों। नेक्स्ट टारगेट जो कि भेल अचीव करता हुआ दिखेगा वो दिखेगा दोस्तों सिक्सटी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे का टारगेट। तो सिक्सटी सेवन रुपीज़ फिफ्टी पैसे के टारगेट के लिए होल्ड करके चल सकते हैं भेल को। यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।